Hello everyone, welcome to Sachin Education Hub. आज हम CONTRACT COSTING के बारे में पढ़ेंगे। CONTRACT COSTING क्या होता है? CONTRACT COSTING मीन्स एक ऐसा मेथड या एक ऐसा order, specific order costing method जहाँ जो वहाँ पर अप्लाई किया जाता है जहाँ कस्टमर की स्पेशल रिक्वायरमेंट को पूरा किया गया हो, या वो कॉन्ट्रैक्ट जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए कर, अ, किया जा रहा हो और ऑर्डर बहुत लंबे समय का हो, या यूँ कह सकते हो कि CONTRACT COSTING एक ऐसा मेथड है जो हमें कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कितने खर्चे लगे हैं या कितनी इनकम्स हुई हैं उसके बारे में पता करने के लिए हेल्पफुल है। CONTRACT COSTING दो चीज़ों से रिलेट करता है, वर्क अनसर्टिफाइड और वर्क सर्टिफाइड। वर्क सर्टिफाइड और अनसर्टिफाइड का क्या मतलब है? वर्क सर्टिफाइड मीन्स वो काम जो हो चुका है, मतलब जितना काम कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हो चुका है उसे हम वर्क सर्टिफाइड कहेंगे, और जितना काम अभी पड़ा हुआ है उसे अनसर्टिफाइड कहेंगे। ये नीचे जो ड्रॉ किया गया है और ये तीन टाइप्स इसके बनाए गए हैं, ये असल में तीन प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस होंगे इनके, जो नेक्स्ट तीन लेक्चर्स, थ्री लेक्चर्स में हम करेंगे। मैं एक एक लेक्चर में एक एक पार्ट करवाऊंगा। उसमें क्या होगा, ये तीन पार्ट्स अगर हमने CONTRACT COSTING के अंदर किए तो हमें CONTRACT COSTING पूरा टोटली पता लग जाएगा क्या है और समझ आ जाएगा इसमें क्या है। कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट विद डेप्रिसिएशन एक मेथड आएगा, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट विद डेप्रिसिएशन जो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। उससे नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे contract account preparation when work uncertified was not given, कि अगर कहीं ब-, कई बरी अगर ये मतलब जितना काम हुआ नहीं वही हमें वही गिवन नहीं है तो हम कैसे काम क-, मतलब कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट प्रिपेयर कर सकते हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एस्टिमेट प्रॉफिट अगर निकालना हो तो वो कैसे निकाल सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के अंदर। ये तीन पार्ट्स हैं जो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में प्रिपेयर करेंगे, और इन तीन को अग-, अगर इन ये तीनों टाइप्स यानी ये थ्री के थ्री टाइप्स अगर आपको समझ आ गए तो CONTRACT COSTING आपको डन हो जाएगा। CONTRACT COSTING के कुछ Basics हैं, वो क्या हैं कि अगर तो आपका काम पच-, अ, twenty five percent less than, twenty five percent से लेस देन काम हुआ है, यानी वर्क सर्टिफाइड अगर आपका 25% से लेस है तो आप कोई भी profit, profit and loss account में नहीं डालोगे। उसके बाद अगर 25% है और उससे ज़्यादा है और लेकिन 50% से कम है तो आप उसमें ये notional profit multiply by one by third into cash received divide by work certified formula लगाकर आप इसे कैलकुलेट करेंगे। सिमिलरली अगर आपका काम 50% हुआ है और उससे ज़्यादा है लेकिन 90% से कम है तो आपने वन बाई थर्ड की बजाय टू बाई थर्ड कर देना है। लेकिन ये तो थे सिर्फ formula based. Main important part जो यहाँ पे यूजफुल है और बहुत ज़्यादा यूजफुल है और इम्पॉर्टेंट है वो क्या है कि अगर आपका काम फुल कंप्लीट होने वाला है और 91 से 99 परसेंट के बीच में है तो क्या करें। अगर तो नोशनल प्रॉफिट गिवन है तो आप यही फॉर्मूला लगा सकते हो जो इसमें लगाया है, लेकिन अगर नोशनल प्रॉफिट नहीं गिवन तो आपको एस्टिमेट प्रॉफिट निकालना पड़ेगा और ये फॉर्मूला लगाकर ही आप काम कर सकते हो। ये था कुछ बेसिक, और इसका कुछ एग्जाम्पल मैंने तैयार किया है, वो आपको हेल्पफुल होगा। कैसे देखिए, अगर तो कैश रिसीव जो मैंने अभी समझाया उसको एक प्रैक्टिकली एक्सप्लेन किया है कि कैश रिसीव अगर सिक्स लाख है तो अगर आप मतलब आपको कैश कॉन्ट्रैक्ट है जो वो आपका सिक्स लाख का है और आपका जो वर्क सर्टिफाइड है वो वन लाख का है, मतलब ये कि आपका काम अभी वन लाख का हुआ है, आपका कॉन्ट्रैक्ट सिक्स लाख का है, तो आपकी जो परसेंटेज बनेगी वो कितनी है, दैट इज 16.67। कैसे one lakh divided by six lakh, 16.67 आपकी परसेंटेज आई, यानी आपकी परसेंटेज 25% से लेस है। तो आप कौन सा मेथड लगाओगे? फर्स्ट दैट इज आपने कोई भी profit profit and loss account में नहीं डालना। इसके बाद अगर आपका सेकंड कैटेगरी है दैट इज जिसमें आपकी परसेंटेज सेकंड नंबर में आ रही है दैट इज 25% से ज्यादा लेकिन लेस देन 50% है, तो आप क्या करोगे, notional profit multiply by one by third into cash receive divide by work word work certified, ये आपका एक फॉर्मूला लग जाएगा। और सिमिलरली अगर आप थर्ड कैटेगरी में हैं तो आपका क्या परसेंटेज बनेगी, 50% और लेस देन 90%, जिससे आप वही नेक्स्ट फॉर्मूला लगा सकते हो। लेकिन लास्ट कैटेगरी आपको यही कहती है कि अगर आपका काम 91% से 99% के बीच हुआ है तो आप क्या करोगे, आप एस्टिमेट प्रॉफिट निकालोगे और उसके बेस पे आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट तैयार करोगे। ये तो था जो बेसिक आपके चार फॉर्मूले जो आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाने में हेल्प करेंगे। और उसके अलावा अगर आपको कहीं बार नोशनल प्रॉफिट ना गिवन हो या एस्टिमेट प्रॉफिट ना गिवन हो तो आप कैसे फाइंड आउट करोगे, या अगर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में कह दिया कि नोशनल प्रॉफिट फाइंड आउट करो और कैलकुलेट करो और एस्टिमेट प्रॉफिट कैलकुलेट करो तो कैसे किया जा सकता है, ये देख सकते हो आप। इसका फॉर्मूला क्या है कि मतलब इसका मीनिंग ही ये है कि difference between the value of work certified divide minus, यानी डिफरेंस जो भी है वर्क सर्टिफाइड में और जितना काम नहीं हुआ, यानी जितना काम अभी हो, ये कह सकते हो कि वर्क सर्टिफाइड अगर प्रैक्टिकली एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जितना अगर सपोज टेन लाख आपका काम हो चुका है और जितना अभी पड़ा है, मैंने दोनों को ऐड किया तो मेरे पास आए ट्वेल्व लाख ट्वेंटी थाउजेंड, यानी मैंने टोटल वर्क देखा मेरा कितना था और कितना उस समय हो चुका है, दैट इज उसको माइनस करने के बाद, उसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो आया that is known as notional profit. एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूँ, जो काम हम मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो चुका है, यानी अगर मेरा काम टेन लाख का हो गया है, जितना नहीं भी हुआ वो भी ऐड किया और उसके बाद जितना अभी पेंडिंग है मतलब जितना मैंने कर लिया है उसके बाद जो बचा that is known as notional profit.
एस्टिमेट प्रॉफिट आपके सामने है। कॉन्ट्रैक्ट प्राइस अगर मेरा 15 लाख है, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस इसे कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है कि कॉन्ट्रैक्ट प्राइस आपके पास गिवन हो और जितनी कॉस्ट, टोटल कॉस्ट आप ऑलरेडी लगा चुके हो, दैट इज 11 लाख, 15 लाख में से 11 लाख आपने लगा दी और आपके पास बचे सिर्फ 4 लाख। उसके बाद अगर आपको एस्टिमेट है कि आपकी और कॉस्ट, एडिशनल कॉस्ट अभी लग सकती है, तो आपने क्या किया, उसे भी लेस कर दिया और एस्टिमेट जो निकलेगा that is known as profit. ये दो तरीके हैं जो आपको नोशनल प्रॉफिट और एस्टिमेट प्रॉफिट बताने में हेल्प करेंगे। उसके बाद एक लास्ट छोटा सा टॉपिक जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, एडजस्टमेंट्स। ये छह एडजस्टमेंट्स मैंने तैयार की हैं आपके लिए कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट कर रहे हो और उसके साथ आपको बैलेंस शीट बनाने के लिए कहा गया है तो आप कौन-कौन सी एडजस्टमेंट को ध्यान में रख सकते हो। अगर तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में मटेरियल एट साइट है तो आपकी दो एडजस्टमेंट बन जाएंगी, क्रेडिट साइड पे आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में डाल दोगे और बैलेंस शीट के एसेट साइड में। सिमिलरली डेप्रिसिएशन आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में तीन सम कराने वाला हूँ। थ्री लेक्चर्स में आपको एक एक सम जो कराने वाला हूँ। फर्स्ट मेथड है डेप्रिसिएशन, और डेप्रिसिएशन जो है उसकी एडजस्टमेंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद आ जाता है वर्क सर्टिफाइड और वर्क अनसर्टिफाइड, उसकी भी दो एडजस्टमेंट है। क्रेडिट साइड पे हम कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के डालेंगे और एसेट साइड के बैलेंस शीट में। कैश रिसीव फ्रॉम कॉन्ट्रैक्टी, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्ट्रैक्टी अकाउंट भी आप बनाते हो लेकिन उस वो बहुत ईजी है, दो लाइनों का बनता है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं बनता, वो भी आप बना दोगे कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में। क्यों, कैसे कि क्रेडिट साइड पे आपकी जो आया कैश आया वो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में डाल दिया, और जो एसेट आप जो आपका ये आया था उसमें जो कैश आया है उसे लेस कर देना है, ये आपकी सेकंड एडजस्टमेंट बन जाएगी। और फिफ्थ क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस। अगर तो प्रॉफिट है डेबिट साइड में कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के शो होगा, लॉस है तो क्रेडिट साइड में होगा, और प्रॉफिट ऐड हो जाएगा लाइबिलिटी साइड पर और लॉस लेस हो जाएगा। रिजर्व, नोशनल प्रॉफिट में से प्रॉफिट माइनस करने के बाद जो बच जाएगा, नोशनल प्रॉफिट में से जो प्रॉफिट यानी जो नोशनल प्रॉफिट आपने ब्रॉट डाउन किया था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में और उसके बाद जो प्रॉफिट आपने निकाला, इन दोनों को लेस करने के बाद जो बचेगा that is known as reserve, that is W I P का रिजर्व जो आपका बचा, उसकी भी कुछ क्या होगी एडजस्टमेंट, डेबिट साइड पे आप कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के शो करोगे और वर्क सर्टिफाइड और अनसर्टिफाइड में से उसे लेस कर दोगे। These are the six adjustment which is very helpful for you in contract, in preparing contract account. So this was all about today. हाँ, अगली कुछ, अ, होंगी आपकी थ्री लेक्चर्स में मैं आपको प्रिपेयर कराऊंगा ये तीन अकाउंट, एक डेप्रिसिएशन के बेस पे, एक वर्क अनसर्टिफाइड कैसे कैलकुलेट होता है और एक एस्टिमेट प्रॉफिट। ये तीनों सम्स अगर आपने समझ लिए तो आपका कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट पूरा हो जाएगा, आपको बार-बार देखना भी नहीं पड़ेगा। ये तीन एक तरह के सम्स हैं जो आपको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट समझने में बहुत हेल्पफुल हैं और ये एक फॉर्मूलाज हैं जो आपको हेल्प करेंगे इन चीज़ों में।
So this is all about today. Hope so you understood what I said to you. Thank you very much. Have a nice day.